नमस्कार, मेरा नाम मुदित गिलोत है, मैं कप्षा चार में पढ़ता हूँ, आज हम संग्या के बारे में पढ़ेंगे, संग्या संग्या किसी वस्टू, प्राणी या जगा के बारे भाग, जगा के बारे में बताने वाले शब्द को संग्या कहते है जैसे प्राणी, मुदेत, रावी, शेर, वस्टू, जैसे कोई भी चीज हो तो उसको वस्टू गहते हैं पंखा, सोफा, मेर्ज उसको वस्टू गहते हैं जगह, जगह जैसे जोधपूर, राजस्तान, मुंबई अब भाव, भाव जैसे अपने मन की भावना है क्रोध, गुसा, क्रोध, घर्मी, कुशी, संग्या के भेद वैसे तो हमको पांच भेद होते हैं पर हमको तीन भेद चिकाए गए हैं तो इसले पहला व्यक्तिवाचक व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक विशेश, प्राणी, वस्तू, यास्तान के बारे में चानकारी देने वाले शब्द व्यक्तिवाचक होते हैं मात्मा गांदी, रामायान और अब जाती वाचक विशेश वक्ति या फिस पायान के बारे में पूरी उसकी जाती बताने वाले शब्द व्यक्तिवाचक शब्द होते हैं जैसे जैसे सबजी नदी अब यह लास्त है इसको भाव अचा कहते हैं अपने जैसे अब भी मैंने बोला था भाव अपने मन के भावना है वैसी ही संग्या शब्द जैसे किसी भी दिशाओ और दिशाओ गुन दोश के आदी बोद देने वाले आदी शब्द को भावातर कहते हैं जैसे जैसे बुदापा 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 प्यास नमस्का